Hello everyone, now welcome to today's short session, है ना। अभी छोटा सा सेशन है क्योंकि 9 बजे आप सबको पता है हमारा क्या चलने वाला है, जीके मेगा फिएस्टा का बड़ा वाला डिस्कशन। अब ये सेशन है about the CLAT post. What exactly is the CLAT post, क्या इसका यूसेज है। बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है कि सर CLAT post क्या है, CLAT post क्या है, इसका यूज क्या करे, इतने सारे टॉपिक है, वन लाइनर्स के लिए काम आएगी कि नहीं आएगी, नाम में तो क्लैट दिखाई दे रहा है, अदर Law Entrance Test के बारे में क्या होगा। तो let's make a short video on this, या फिर फटाफट इसे समझते हैं कि CLAT post होती क्या है। अब ये है अगस्त 2023 का edition of the CLAT post. ये है पहला पेज, है ना। हमारे डिजाइनर ने काफी अच्छा काम किया, आप देख सकते हो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा ग्राफिक्स में बनाते हैं ये लोग। नाउ अब आते हैं आगे इंडेक्स के ऊपर, सबसे काम की चीज है ना, सीधा काम की चीज पे आते हैं कि इधर उधर की बातें करनी। तो now if you are L student, आपको पता है कि होता क्या है, अपन अलग-अलग टॉपिक स्टडी करते हैं। We study different different topics, right. जैसे कि we study topics in our classes, right. हम कुछ टॉपिक अपने क्लासेस में पढ़ते हैं। नाउ आफ्टर क्लासेस, जब हम टॉपिक क्लासेस में पढ़ते हैं तो कुछ टॉपिक हम शॉर्ट शॉर्ट में पढ़ते हैं। So first is our class. Class में we try to cover एक साल के around 150 plus important big topics. Then when we talk about GK short short, तो जीके शॉर्ट शॉर्ट में भी हम कवर करने की कोशिश करते हैं स्मॉल टॉपिक्स 150 प्लस अराउंड। अब ये जो टॉपिक्स है ये एक साल के पूरे टॉपिक्स होते हैं which are around 300, 300 plus topics जो हमने पढ़ तो लिए हैं, राइट, इसको हमने पढ़ तो लिया है। अब इसकी रिवीजन होना बहुत बार जरूरी होता है। तो अगर आप पूरे एक साल के CLAT post का एनालिसिस करें, पूरे एक साल जनवरी से लेके तो नवंबर तक की CLAT post जो आपको मिलेगी, 11 महीने मान लो, इन 11 महीने की CLAT post को अगर कंसिडर किया जाए तो over the period of time हम CLAT post में कवर क्या करते हैं, एक CLAT post में, in one CLAT post if it is a month of August, हम 15 अगस्त मंथ के मेजर टॉपिक्स, बड़े सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, राइट, जो सबसे बड़े या सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हम कवर करते हैं। We cover all the important topics of that particular month. Now इस मंथ में जो सबसे इंपॉर्टेंट 15 टॉपिक्स होते हैं, the most important 15 topics you can say, उसके विथ नोट्स आपको CLAT post में चीजें मिल जाएगी, एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। आफ्टर that अगर हम माने, if you talk about 15 other topics जो दिए जाते हैं in the form of current affairs practice sheet, 15 और चीजें मिलती है कैप्स के फॉर्म में, Current Affairs practice sheet, ये भी 15 टॉपिक होते हैं, इसको आप क्लैट पैटर्न के क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में सॉल्व करते हो। अब ये क्या होता है अभी मैं इस वीडियो में आगे बताऊंगा आपको, बट ऑन एन एवरेज ये मान के चलो 30 topics are covered in one CLAT post. So this is coming since January. आप अगर इसको मान लो नवंबर तक you get 11 CLAT post which is more than 300 topics. जो टॉपिक्स हमने यहाँ पे अच्छे से पढ़े हैं उनका एक और तरीके से रिवीजन, या फिर कुछ अगर टॉपिक्स यहाँ पे छूट जाते हो तो वो एडिशनल टॉपिक्स भी आप फिर से कर सकते हो। इस पर्पस के लिए there is a CLAT post. अब आप इसके इंडेक्स में यहाँ पे देख सकते हो, you can see this in the index. यहाँ पे जो I think this is, uh, July month का जो CLAT post है ये वो वाला है। तो इसमें पीएम प्रणाम स्कीम, एससीओ समिट जो उस मंथ में हुआ था, आर्टेमिस रिकॉर्ड जहां पे इंडिया ने जाने का डिसाइड किया है, Hiroshima AI process G seven की मीटिंग के बाद जो हुआ था, Fukushima water issue, data, data governance in India, आपने सुना होगा डेटा गवर्नेंस की पॉलिसी जो आई है डिजिटल, uh, डेटा गवर्नेंस रिलेटेड या डिजिटल डेटा प्रोटेक्शन वाली पॉलिसी वो है। Then open market sale scheme, central vista redevelopment project, बहुत बड़ा जो प्रोजेक्ट हुआ है पार्लियामेंट का इनॉग्रेशन। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट से जो सबसे इंपॉर्टेंट 15 टॉपिक होते हैं, 15 टॉपिक्स, वो सारे 15 टॉपिक्स आप यहाँ पे डिटेल में देख सकते हो, लाइक इंडिया ताइवान और जीनोम सीक्वेंसिंग या चंद्रयान 3। तो ये सारे प्रोजेक्ट के डिटेल में आपको नोट्स मिलेंगे। यहाँ पे इसके पेज नंबर आपको दे रखे हैं, नीचे कैप्स लिखा हुआ है, कैप्स पे हम अब चलेंगे। बट 15 टॉपिक की अगर हम बात करें तो इन 15 टॉपिक्स को आप यहाँ पे देख सकते हो इन द नोट्स फॉर्मेट। जैसे इस टॉपिक का नाम दिया होगा, right, there is a topic name, और उस टॉपिक के बाद everything about that topic, why that topic was in news, what exactly is this scheme, what is the objective of scheme, funding कैसे आ रही है, क्या है इस पास्ट इनिशिएटिव इससे रिलेटेड, व्हाट इज बायो फर्टिलाइजर्स, उससे कनेक्टेड कोई चीज अगर टर्म पूछी गई है तो वो भी सब इसमें डाल दिए, एंड क्लैट पैटर्न पे उसके ऊपर कुछ सवाल, क्लैट में किस तरीके से इस पे क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो क्वेश्चंस भी आप यहाँ पे प्रैक्टिस करते हो। सो यू कैन से ऐसे 15 टॉपिक दे रखे हैं, तो इन 15 टॉपिक के लिए इस चीज के ऊपर आप रिलाई कर सकते हो कि 15 टॉपिक आपने यहां से देख लिए। इसके बाद हम कैप्स के ऊपर आते हैं। तो Current Affairs प्रैक्टिस शीट जो यहाँ पे दे रखा है, इसके बाद यहाँ पे पन-, इसमें 15 टॉपिक्स आर देयर, 15 और टॉपिक यहाँ पे कैप्स में दिए होते हैं। यहाँ पे उसके नोट्स नहीं होते because they are second priority. पहली प्रायोरिटी कौन से टॉपिक है जो डिटेल में दे रखे हैं, सेकंड प्रायोरिटी इज कैप्स वाले topic, Current Affairs practice sheet वाले टॉपिक। ये टॉपिक वो टॉपिक्स है जिसको आपको सिर्फ क्वेश्चन मिलेंगे, you will get only questions, और क्वेश्चन प्रैक्टिस करके उसका डिटेल में थोड़ा डिस्कशन देख के आप उन टॉपिक के बारे में पढ़ सकते हो। These are small topics. तो एक तरीके से आप 30 टॉपिक्स करते हो एक CLAT post में, 11 महीने में आप करोगे अराउंड 330 टॉपिक्स, 300 से ज्यादा टॉपिक आप कवर कर लोगे। अब ये तो हो गया क्लैट के पर्सपेक्टिव से, but this is useful for other law entrance test also. Other law entrance test के लिए, चाहे वो एलेट हो, चाहे वो एमएचसीटी हो, चाहे वो कोई भी और एग्जाम हो, जो वन लाइनर क्वेश्चन पूछता है, ज्यादातर वन लाइनर क्वेश्चन पूछता है। वहां पे इंपॉर्टेंट क्या होते हैं? National, international, economy, sports, right, इससे related science and technology, obituaries, days and themes, ये सारे वन लाइनर्स काफी ज्यादा जरूरी होते हैं, right. This type of one liners are important. उसमें से आपको majorly names, places, numbers, dates, ये सब याद रखना होता है। तो वो सारे एक महीने के वन लाइनर्स आपको इस CLAT post में यहां मिलेंगे in different different format like national, international, science tech, appointment, awards, books and authors, days, obituaries, ranking, sports, summits, banking and economy, everything. You name a thing and you will find it there. हर चीज आपको मिलेगी। एंड लास्टली आपका होता है ना सीएल के, करंट लीगल नॉलेज के बारे में क्या करे sir, big question you have. तो you will see articles of current legal knowledge also. तो इसको आप अगर स्क्रॉल करके आगे पहुंचते हो, है ना, तो you will see all the one liners here. आगे बढ़ते हैं तो एक बार वन लाइनर्स भी स्क्रॉल कर ही लेते हैं, अब इतना सब कर रहे हैं, मेहनत हो ही रही है तो, है ना। तो let's see what kind of one liners are there. तो यहाँ पे आप देख सकते हो, you will see one liners of complete one month, एक महीने के पूरे one liners with you can say कौन सा एरिया है वो, चाहे वो नेशनल है, इंटरनेशनल है, किस एरिया में वन लाइनर्स आए हैं, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। So I think these are national topics which are there. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ से ये स्टार्ट हो चुका है। And this is for one liners for other law entrance test, national one liners, जैसे कि बुद्धिस्ट कॉन्फेडरेशन हुआ था तो उसके बारे में सारी चीजें। एक्चुअली नाम वन लाइनर है बट काफी डिटेल में दिया गया है, काम की चीज आप इससे विड्रॉ कर सकते हो। So this is what exactly CLAT post is. This is going to help you in revising all the topics of last one year, जो काफी इंपॉर्टेंट है, और 300 से ज्यादा टॉपिक जो आप यहां से रिवाइज कर सकते हो अच्छे से। अगर किस टॉपिक पे नोट्स चाहिए तो वो आपको यहां पे मिल जाएंगे, प्लस पूरे एक साल के one liners, complete one year one liners for other law entrance test you will get here. So जब आप अब Study Material खोलो अपने पोर्टल पे जाके, तो Study Material में CLAT post हो, अगर आपने स्टार्ट नहीं किया हो तो जल्दी से उसे स्टार्ट करो, because that is going to play very important role in your preparation. I hope this video was helpful. Thank you so much.